इस वीडियो में हम बात करेंगे अप्रिचर की अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखिए शॉटर स्पीड के बारे में तो वो भी चेक कीजिए वो स्क्रीन पर कार्ड बारे में अगर अप्रिचर का बात करें तो यह है वो साइज उस होल का जो आप के लेंज के आगे है जिसके तुरू शारी लाइट आती है अपिचर कट्रोल करता है कितनी जादा light camera के अंदर आएगी अगर hole बड़ा है जादा light आएगी hole कम है तो कम light आएगी एक बड़ा aperture is denoted by a छोटा number या f stop और एक छोटा aperture होगा f8 या f16 या f22 अब aperture का एक काम तो यह है कि light जादा अंदर लाता है तो अगर आपकी photo dark है तो आप बड़ा aperture रखना चाहेंगे पर उसी के साथ इसका side effect यह है कि यह control करता है आपकी photo में कितना area focus में होगा और कितना blur होगा अब बड़े aperture को ज्यादा तर तब यूज़ करेंगे जब आपको पास light काम है या फिर जब आपको अपने subject को stand out करना है उसको आपको background से अलग करना है और इसी की दूसरी तरफ आप छोटा aperture तब यूज़ करेंगे जब आपको photo में ज्यादा area को focus में रखना है whole छोटा होगा ज्यादा चीज़े focus में रहेंगी पर light काम आएगी इसको ज्यादा तर हम landscape में यह फिर product photography जिसमें आपको हर चीज बिल्कुल sharp focus में चाहिए तब यूज़ करेंगे अब aperture photography के triangle का सिरफ एक पार्ट था इससे पिछली वीडियो में ह और अगली वीडियो में बात करेंगी ISO के बारे में तो उस वीडियो के लिए stay tuned notifications दबादो subscribe अगर नए हो like कर दो अगरी वीडियो काम की आई तब तक के लिए यह रही कुछ और वीडियो जो मुझे लगता है आपको check out करने चाहिए and have a great day